जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक और नई वीडियो में। भारत में ऐसा ही एक उद्योग 1926 में स्थापित किया गया था और आज यह लगभग 170 देशों में अपने उत्पाद निर्यात करता है और दुनिया के शीर्ष 30 निर्यातकों में से एक बन गया है। और कुछ समय बाद यह इंडस्ट्री करीब एक ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी। भारत ने एक बड़ा कदम आगे बढ़ाया है। आज के वीडियो में आइए समझते हैं कि पूरा घटनाक्रम कैसा दिखता है। कृपया यह वीडियो देखें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इंडिया में टायर उद्योग के बारे में। वैश्विक रैंकिंग में भारत फिलहाल सत्रहवें स्थान पर है, जबकि एशिया में भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रबर उत्पादक है। ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन की एक रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें कहा गया है कि पांच भारतीय कंपनियां दुनिया की तीस सबसे बड़ी कंपनियों में से एक हैं। जब इसमें शामिल कंपनियों की बात आती है तो ये हैं। अपोलो उद्योग में एमआरएफ, जेके टियर, सीआईटी, वराक्स्टा, अपोलो तेरहवें स्थान पर, एमआरएफ चौधरी जेके टीयर बाईसवें स्थान पर, बीकेटी उन्नीसवें से सत्ताईसवें स्थान पर और शीर्ष स्थानों में ब्रेस्ट गॉर्डियन कंपनियां हैं। एक बहुत ही स्केलेबल उद्योग और हर चीज के लिए एक स्टार की आवश्यकता होती है, चाहे वह जीवाश्म ईंधन वाहन हो या पसंद का वाहन हो। इसलिए यह उद्योग हर साल तेजी से विकसित हो रहा है। अकेले भारत में भारतीय उद्योग 2010 और 2011 में लगभग तीस हजार करोड़ रुपए का था, लेकिन 2018 तक यह उद्योग लगभग साठ हजार करोड़ रुपए का हो गया, जिसमें सबसे बड़ा हिस्सा भारत का था। जेके टायर भारत बाजार में अग्रणी, वर्तमान में लगभग साठ परसेंट बाजार हिस्सेदारी के साथ लगभग 170 देशों को रबर निर्यात करता है। 2022 में भारतीय टायर निर्यात का मूल्य लगभग इक्कीस पी नौ दो बिलियन रुपए होने का अनुमान है और तीन से चार वर्षों में बढ़कर लगभग पांच बिलियन रुपए होने की उम्मीद है, जिससे भारत में टायर निर्माण बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा। इसे मजबूत किया जा रहा है।